हेलो दोस्तों, हमारे इस tell me that channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, UPSC 2020 का जो प्रारंभिक परीक्षा का एडमिट कार्ड आ चुका है दोस्तों, आइए देखते हैं उसको कैसे डाउनलोड करना है। मैं मोबाइल के थ्रू कर रहा हूं दोस्तों, आप लैपटॉप के थ्रू भी कर सकते हैं। तो सबसे पहला तो डेस्कटॉप साइट हम ओपन करेंगे। ये देखिए यहाँ पे थ्री डॉट है, उस पर क्लिक करना है। सबसे पहला इस पर क्लिक किया और यहाँ पे नीचे आ रहा है डेस्कटॉप साइट, इस पर क्लिक किए तो हमारे पास पेज खुल करके आया है डेस्कटॉप साइट में। और यहाँ पे जो है गूगल में हमें टाइप करना है W W dot U P S C dot G O V dot in, ठीक है। जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया तो देखिए हमारे सामने एक पेज खुल करके आया और वहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन है welcome to UPSC, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है दोस्तों। तो इस पर मैंने क्लिक किया तो आपके सामने UPSC का जो वेबसाइट है वो खुल करके आ गया। और आपके सामने ये देख सकते हैं राइट साइड में यहाँ पे लिखा हुआ है व्हाट्स न्यू, ठीक है, और इसके नीचे सारे ऑप्शन आ रहे हैं। तो आपको क्लिक क्या करना है, आप देखिए यहाँ पे ये जो ऊपर जा रहा है यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है e admit card civil services preliminary examination 2020, आपको उस पर क्लिक कर देना है चलते चलते ही। तो उसके बाद क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज खुलेगा और ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है सारे जो नेम ऑफ एग्जामिनेशन है, डॉक्यूमेंट टाइप है, डॉक्यूमेंट लिंक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक here, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक here पे। क्लिक here पे जैसे ही क्लिक किए हैं, ठीक है, तो एक और पेज खुला हमारे सामने और उस पर यहाँ पे एक और ऑप्शन है जहाँ पे क्लिक करना है हमें, ये देख सकते हैं। और एंड डेट यहाँ पे लिखा हुआ है जो कब होना है, ठीक है, 2020 का यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो हमें क्लिक करना है, यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है क्लिक here, तो क्लिक here पे क्लिक करना है। इसके बाद देखते हैं कौन सा ऑप्शन आता है हमारे सामने। थोड़ा सा वेट कीजिए, नेट स्लो है दोस्तों, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके का जो है एक पेज खुल करके आया ब्लैंक्स टाइप में, ब्लैक टाइप में। यदि आप लैपटॉप में खोलते हैं तो ये जो आप चारों साइड देख रहे हैं, ठीक है, ये चारों साइड जो देख रहे हैं ये वाइट भी आएगा आपके सामने। अगर आपका उसका इंस्ट्रक्शन देखना है तो आप इसको ओपन कीजिए, ठीक है, और इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्शन डाउनलोड कर लीजिए। और इंस्ट्रक्शन में जो है देखिए क्या क्या लिखा हुआ है इंस्ट्रक्शन में। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2020 उम्मीदवारों के लिए ई प्रवेश पत्र महत्वपूर्ण अनुदेश, क्या क्या अनुदेश दिए गए हैं आप एक एक करके पढ़ लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। फिर भी आ, मैं आपको कुछ पॉइंट बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है उम्मीदवारों द्वारा परीक्षा कक्ष में क्या ले जाना है नहीं ले जाना है। तो देखिए उसमें क्या है, भीतर सामान्य अथवा सामान्य कलाई घड़ी ले जाने की अनुमति होगी। आप जो हैंड वाला घड़ी है वो ले जा सकते हैं, परंतु किसी विशेष सहायक उपकरण वाली घड़ियाँ जिन्हें संचार साधन के तौर पे प्रयोग करते हैं, ठीक है, जो आजकल नया नया आप देख रहे होंगे जिसमें मोबाइल मोबाइल सेट होता है उस घड़ी में, तो इस तरीके का नहीं ले जा सकते हैं आप, एक सिंपल सा ले जा सकते हैं, ठीक है।
और जो स्मार्ट घड़ियों का प्रयोग होता है जैसे वर्जित होगा पूरी तरीके से, और उम्मीदवारों को इस प्रकार की घड़ियां परीक्षा कक्ष भवन, भवन में ले जाने की अनुमति नहीं होगी। तो अब देख सकते हैं, अब सारा पॉइंट है, आप पढ़ लेना, ठीक है, और डाउनलोड कर लेना इसको, ठीक है। इसका बाद, इसके बाद देखते हैं हमें एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। तो देखिए यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है येस एंड नो, ठीक है। Have you read और taken the point out of important instruction, ठीक है। यदि आप इंस्ट्रक्शन पढ़ लिया है, ठीक है, तो आप येस पे क्लिक कीजिए, नहीं पढ़ा है तो नो पे क्लिक कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। तो हमें क्लिक करना है येस पे, ठीक है। येस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक पेज खुल करके आएगा। देखते हैं उसमें क्या है दोस्तों। नेट स्लो है उसकी वजह से थोड़ा सा खुल नहीं रहा ये। ये देखिए, ये खुल करके आया और हमारे सामने दो ऑप्शन हैं। ये देखिए खुल के आया और हमारे सामने दो ऑप्शन हैं। रजिस्टर, रजिस्ट्रेशन जो आईडी है आपका, जब आप फॉर्म भरे होंगे उस टाइम पे आपको रजिस्ट्रेशन आईडी आपको मिला होगा, उसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं, बाय रोल नंबर के थ्रू भी चेक कर सकते हैं। तो रोल नंबर तो है नहीं आपके पास, ठीक है, तो हमें क्लिक करना है बाय रजिस्ट्रेशन आईडी, ठीक है। इस पर क्लिक कर, करेंगे तो हमारे सामने देखिए इस तरीके का पेज खुल करके आया है और यहाँ पे भरना है जो आपका रजिस्ट्रेशन आईडी है वो, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो, और यहाँ पे जो कैप्चा दिया है ना यहाँ पे ऊपर में वो, और उसके बाद सबमिट करना है, तो फिर आपका एडमिट कार्ड खुल करके आ जाएगा। तो आइए हम भरते हैं यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन आईडी है जो मेरा, ठीक है, वो भरते हैं। यहाँ पे मैं अपना रजिस्ट्रेशन आईडी डाल दिया और अब मैं अपना डेट ऑफ बर्थ डालता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं सारा चीज़ फिल कर दिया हूँ। अब मैं सबमिट पे क्लिक कर रहा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन है सबमिट का, और सबमिट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही वैसे ही जो है आपका एडमिट कार्ड खुल के सामने आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। ये देखिए एक ऑप्शन आया है डाउनलोड करने का, ये डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो डाउनलोड हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं ये खुल करके। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें।